Hey guys, welcome to Source Point. आज हम लोग डिस्कस करेंगे vision ias के करंट अफेयर्स जो कि हमारी मई मंथ की चल रही है। तो चलिए Environment की स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टॉपिक, फर्स्ट लेसन आ चुकी है जिसमें कि कल मैं यहाँ पे तीन टॉपिक डिस्कस की हूँ। आज स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले देखने वाले Fly ash यूटिलाइजेशन। कुछ न्यू रूल्स आए हैं। कोल बेस्ड जो थर्मल पावर प्लांट है और लिग्नाइट बेस्ड जो थर्मल पावर प्लांट है उसके लिए कुछ न्यू रूल्स आए हैं, उसे हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे स्नो लेपर्ड के बारे में एक छोटी सी आर्टिकल है, कुछ न्यू आपको फैक्ट्स पता चलेगा और जो पुराने फैक्ट्स है उसकी रिवीजन हो जाएगी। थर्ड है कि यूज्ड कुकिंग ऑयल बेस्ड जो बायोडीजल है इसके बारे में कुछ न्यू हम लोग पढ़ने वाले हैं। ये एक अच्छी आर्टिकल है जिसमें आपको काफ़ी कुछ न्यू पता चलेगा, ठीक है। और ट्रॉपिकल साइक्लोन की बात की गई है तो ये काफ़ी शानदार तरीके से यहाँ पे समझाया गया है। तो मैं कुछ और भी चीज़ें यहाँ पे ऐड ऑन करूँगी जिससे कि आपका एक ट्रॉपिकल साइक्लोन वाला जो चैप्टर है ज्योग्राफी के अंदर वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इसे मैं अलग से लेकर आऊँगी ज्योग्राफी करंट अफेयर्स के साथ, जिसमें आपकी बेसिक चीज़ें भी जो ट्रॉपिकल साइक्लोन को लेकर है वो कंप्लीट हो जाएगी। ओके, तो आज हम लोग यहाँ पे तीन आर्टिकल को डिस्कस करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये क्वेश्चन कल पूछी थी, आज चलिए इसका आंसर बता देती हूँ। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो नीम कोटेड यूरिया लाने की बात की गई थी एग्रीकल्चर सेक्टर में सरकार के द्वारा, तो इसका कारण पूछा जा रहा है कि क्यों ऐसा सरकार कर रही है। It means कि नीम कोटेड यूरिया को क्यों प्रमोट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आंसर जो है एक बच्चे के द्वारा यहाँ पे डी कहा गया है, लेकिन आप लोग यहाँ पे डी नहीं है, ये वीडीसाइड्स और फर्टिलाइज़र का एक पर्टिकुलर क्रॉप के लिए कॉम्बिनेशन ही है। एक्चुअली क्या होता है कि नीम ऑयल जो रिलीज़ होती है सॉइल में, इससे नाइट्रोजन फिक्सेशन इंक्रीज़ होता है, और वो भी किसके हेल्प से, तो सॉइल में जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उसके हेल्प से। आप देखो यूरिया क्या है, एक काइंड ऑफ फर्टिलाइज़र है। फर्टिलाइज़र का अगर मिट्टी में ज़्यादा इस्तेमाल हो या फिर कम इस्तेमाल हो जितना ज़रूरत है, तो उससे जो है सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाती है, बर्बाद भी हो जाती है। तो सॉइल की फर्टिलिटी कहने का क्या मतलब होता है? सॉइल फर्टिलिटी कहने का मतलब है कि नाइट्रोजन की कितनी मात्रा है। मैक्सिमम आप देखो कि सॉइल में जो है अगर नाइट्रोजन की मात्रा अच्छी है तो कहा जाता है कि सॉइल फर्टाइल सॉइल है, ठीक है, मिट्टी उपजाऊ है। तो इसीलिए यहाँ पे आप देखो कि एक किसानों को इतना ज़्यादा पता नहीं होता है और काफ़ी ज़्यादा एक्सेस फर्टिलाइज़र के इस्तेमाल हमारे देश में चल रही थी। तो यहाँ पे नीम कोटेड कहा गया है, यानी कि यहाँ पे जो यूरिया है उसको नीम से जो है पूरी तरीके से कोट कर देना, यानी कि उसको कवर कर देना। तो इससे क्या होता है ना कि जो नीम ऑयल रिस रिस के जो सॉइल में जाता है उससे नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है, यानी कि जितनी मिट्टी को नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है उतना वो फिक्स हो जाता है। और ये काम किया जाता है जो मिट्टी में रहने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उसके हेल्प से ये काम हो जाता है। सो that's why सरकार के द्वारा कहा गया है कि ठीक है, यूरिया को इस्तेमाल करने से तो हम लोग नहीं रोक सकते, लेकिन यूरिया में नीम को कोट कर सकते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारी जो सॉइल फर्टिलिटी है, जो उपजाऊ मिट्टी है, वो बर्बाद ना हो, क्वालिटी यहाँ पे डिग्रेड ना हो। फाइन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के आर्टिकल। पहले ये आर्टिकल मैं यहाँ पे डिस्कस कर लेती हूँ, उसके बाद जो 2020 में क्वेश्चन पूछा गया है ये कोल ऐश के बारे में। तो आप लोग जानते हो कि UPSC का फेवरेट एरिया है कोयला, Fly ash, कोल ऐश, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। तो पहले आर्टिकल समझ लेते हैं, फिर क्वेश्चन देखेंगे तो आप लोग बेटर तरीके से उसको सॉल्व कर पाओगे।
तो देखते हैं न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि Ministry of Environment Forest and Climate Change के द्वारा Fly ash की जो यूटिलाइजेशन की जो डेडलाइन है उसको यहाँ पे थोड़ा बढ़ा दिया गया है। और Fly ash की जो यूटिलाइजेशन है वो थर्मल पावर प्लांट में करते हैं जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन होता है। और यहाँ पे कुछ पेनाल्टीज़ भी इंट्रोड्यूस किया गया था कि अगर जो भी यहाँ पे थर्मल पावर प्लांट है, टीपीपी है, अगर वो इस तरीके का जो यहाँ पे Fly ash को कैसे यूटिलाइज़ करना है अगर उस चीज़ों को नहीं मानते तो उन सारे टीपीपी पे आपका पेनाल्टी लगेगा। तो थोड़ा, चलिए थोड़ा सा डेडलाइन यहाँ पे इंक्रीज़ कर दिया गया है। तो ये काम की बात नहीं है। काम की बात क्या है कि पहले आप ये समझिए कि Fly ash में कंपोजिशन क्या-क्या होते हैं, जनरेशन कैसा होता है और इसको यूज़ कैसे किया जाता है। मेनली Fly ash होते क्या है, नाम से ही पता चल रहा है फ्लाई है यानी उड़ने वाले ऐश है। ऐश क्या होता है, तो ऐश स्ट्रे आप लोग जानते हो, जब स्मोक आप करते हो तो उसमें से सिगरेट से जो धुएँ निकलते हैं उसको आप ऐश कहते हो। तो वैसे ही कोयले से भी इस तरीके से काला धुआँ निकलता है जिसे ऐश कहते हैं। तो Fly ash मेनली क्या होता है कि कोल बेस्ड जो पावर जनरेशन होता है, जो हमारे यहाँ आप देखो कि मेनली जो थर्मल पावर प्लांट है वो कोयले का इस्तेमाल करती है और कोयले के इस्तेमाल से जो है फाइनली इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है। तो कोयले के इस्तेमाल से बहुत काला धुआँ भी निकलता है जिसे हम लोग Fly ash भी कहते हैं। ये एकदम फाइन पाउडर जैसा होता है, लेकिन इसमें कुछ आपको ऑक्साइड्स भी देखने को मिलेंगे। कुछ यहाँ पे सब्सटेंस होते हैं जैसे सिलिका ऑक्साइड हो गया, एल्यूमिनियम ऑक्साइड हो गया, कैल्शियम ऑक्साइड हो गया। तो इन सब के मिक्सचर को यहाँ पे क्या कहते हैं, Fly ash कहते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आप देखो कि आर्सेनिक भी देखने को मिलेगा, बोरोन भी है, क्रोमियम, लीड, ये सब कुछ है जो कि एयर और वाटर पॉल्यूशन को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है। वैसे तो कोयले से जो ये आपका धुआँ निकलता है, काला धुआँ, तो सीधे ये एटमॉस्फेयर में चला जाता है, ठीक है, या फिर आप लोग समझो कि हमारे हवा में रहता है तो एयर पॉल्यूशन तो हो ही जाता है इससे। लेकिन अगर ये धरती पे आ गया तो इससे हमारा सॉइल पॉल्यूशन भी हो जाता है, वाटर पॉल्यूशन भी हो जाता है। तो ये इतना ज़्यादा जो है इसमें आर्सेनिक, लीड, ये सारे जितने भी हार्मफुल केमिकल्स मिल जाते हैं तो इससे इसके कारण पॉल्यूशन जो है बढ़ जाता है। आप देखो will with low grade of Indian oil, Indian coal, देखिए इंडियन कोल का क्या बात है ना कि हमारे यहाँ जो प्रोडक्शन होती है कोयले की, मान लीजिए 50% अगर प्रोडक्शन हो रही है तो हमारे यहाँ कोयले की प्रोडक्शन में कोई कमी नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग कोयला इंपोर्ट करते हैं। क्यों कोयला इंपोर्ट करते हैं? जस्ट because क्योंकि हमारे यहाँ जो कोयले का प्रोडक्शन होता है ना उसकी क्वालिटी बहुत लो है, गुड क्वालिटी की हमारे यहाँ कोयले नहीं प्रोडक्ट, प्रोडक्ट, प्रोड्यूस हो पाते, तो इसलिए हम लोग इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो 50% जितना प्रोडक्शन होता है 50% हम लोग इंपोर्ट भी करते हैं। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि हम लोग कोयले का, अच्छे क्वालिटी के कोयले के लिए इंपोर्ट डिपेंडेंसी आज की भी डेट में है। तो हमारे यहाँ इंडियन कोल जो है वो लो ग्रेड के हैं, और लो ग्रेड कहने का मतलब क्या हो गया कि उसमें ऐश कंटेंट ज़्यादा होता है, thirty to forty five percent ash content होते हैं, लेकिन जो हम लोग कोयले बाहर से मंगवाते हैं ना उसमें टेन टू फिफ्टीन परसेंट ही ऐश कंटेंट होते हैं, ठीक है। नियरली आप देखो 55% जो हमारा टोटल पावर जनरेशन होता है वो कोल और लिग्नाइट जो बेस्ट थर्मल पावर प्लांट है उसी से होता है।
और इंडिया में जो है ये सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, यानी कि Fly ash की जनरेशन बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा ये, क्योंकि हम लोग कोयले का इस्तेमाल इतना करते हैं। लिग्नाइट क्या है, ये भी आपका एक फॉर्म ऑफ कोयला है, तो इससे भी जो है बहुत ज़्यादा देखो कि two six two twenty six million tons जो है टू थाउजेंड एटीन नाइनटीन में कहा गया है कि Fly ash की जनरेशन हुई है। अगर 226 मिलियन टन से भी हम लोग देखें तो 80 परसेंट जो Fly ash है ना उसको यूटिलाइज़ कर लिया जाता है। तो ये कहाँ कहाँ Fly ash यूटिलाइज़ होता है ये आप लोग देख सकते हो। सबसे ज़्यादा जो Fly ash यूटिलाइज़ होता है वो सीमेंट में होता है। उसके बाद आप देखो कि यहाँ पे आ, माइन फिलिंग्स में भी होता है, ब्रिक्स वगैरह जो टाइल्स बनते हैं या फिर जो ईंट वगैरह बनते हैं उसमें भी Fly ash का आपका यूटिलाइज़ होता है। साथ ही रिक्लेमेशन जो लो लेइंग एरियाज़ बनाया जाता है उसमें भी यहाँ पे Fly ash का इस्तेमाल होता है। ऐश डाइक रेसिंग है, रोड फ्लाईओवर्स जो बनाए जाते हैं उसमें आपका यूज़ होता है। और अनयूटिलाइज्ड कितना रह जाता है, यानी कि जो नहीं यूज़ है वो यहाँ पर सेवनटीन परसेंट अभी भी देखो कि ऐसी Fly ash है जिसको इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो आप देखते हैं कि न्यू नोटिफिकेशन जो लाया गया उसमें क्या क्या बातें रखी गई है। सबसे पहले कहा गया है कि पहली जो Fly ash नोटिफिकेशन थी वो 1919 में ही इशू किया गया था और ये इसमें इंश्योर किया गया था कि 2009 तक आते आते हमारे देश में 100 परसेंट जो Fly ash है उसकी यूटिलाइजेशन होने हो जाएगी। लेकिन आज के डेट में आप देखो 2021 में हम लोग खड़े हैं, लेकिन फिर भी 100 परसेंट जो Fly ash की यूटिलाइजेशन है ये अभी तक नहीं हो रही है, ठीक है। फिर उसके बाद आप देखो कि सिंपल नोटिफिकेशन 2016 में आया था जिसमें ये चीज़ कहा गया था कि चलिए ठीक है तीन से पाँच साल में हम लोग हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज़ कर लेंगे। चलिए ये भी बात ठीक है, लेकिन अब हम लोग देखते हैं कि आज के डेट में नोटिफिकेशन जो है इसका एम यही है कि तीन से पाँच साल में हम लोग कर लेंगे। तो shorter fly ash utilization cycle है हमारे यहाँ। आज के डेट में जो भी प्रोविज़न है थर्मल पावर प्लांट को ये अलाउ किया गया है कि आप लोग जो भी Fly ash जनरेट करते हो उसको फुल्ली यूटिलाइज भी कर लेना है फोर ईयर साइकिल में, यानी कि चार साल के साइकिल में इसको पूरी तरीके से यूटिलाइज कर लेना है। लेकिन इस न्यू पॉलिसी में ये कहा गया है कि चार ईयर साइकिल से यहाँ पे घटा के थ्री ईयर साइकिल रख दिया गया है हंड्रेड परसेंट यूटिलाइजेशन करने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो है टाइम पीरियड कम कर दिया गया है। आगे आने वाले फ्यूचर में सारे जो थर्मल पावर प्लांट है वो स्टिक रहेंगे कि एवरेज जो ऐश यूटिलाइजेशन होगा वो हंड्रेड परसेंट होगा, वो भी थ्री ईयर साइकिल में, यानी कि तीन साल में जो है पूरी तरीके से जितना Fly ash जनरेट हो रहा है उसको यूज़ कर लेना है। सेकंड है कि legacy fly ash utilization, it means कि जो प्रोग्रेसिव यूटिलाइजेशन है लिगेसी Fly ash का, इसको भी एक्सटेंड किया गया है अगले दस साल के लिए। तो Fly ash जिसमें कि अनयूटिलाइज और कंसिक्वेंटली जो आपका एकुमुलेट होता है इसको हम लोग लिगेसी ऐश कहते हैं। यानी कि आप देखो कि इस साल में ट्वेंटी ट्वेंटी में, लास्ट ईयर में ट्वेंटी ट्वेंटी में जितने भी Fly ash जनरेट हुए, फिर नेक्स्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जितने भी जनरेट हुए, तो इन दोनों को मिला दिया जाए तो हम लोग इसको लिगेसी Fly ash कहते हैं। इंट्रोडक्शन है पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल का, यानी कि एक फ़ाइन आपका लगाया जाएगा जितना भी अनयूटिलाइज जो ऐश है ना इसके वन थाउजेंड पर टन्स में यहाँ पे फ़ाइन लगाया जाएगा, जो कि ऑलरेडी इंट्रोड्यूस किया गया है। और अगर थर्मल पावर प्लांट जो है एटलीस्ट 80 परसेंट जो है एट ऐश यूटिलाइजेशन को अगर अचीव नहीं करते हैं तो थ्री इयर्स में, तो अगर कम से कम चलिए हंड्रेड परसेंट नहीं कर पा रहे लेकिन एटलीस्ट एट्टी परसेंट तो कर लीजिए। अगर एट्टी परसेंट भी नहीं कर पा रहे हैं तो चलिए फ़ाइन दीजिए, ऐसा वाला बात है। कंस्ट्रक्शन और ट्रांसपोर्टेशन में अगर हम लोग बात करें तो जो भी यहाँ पे पावर प्लांट है अगर वो यहाँ पे कंप्लाई नहीं कर रही है और ऐश जो है फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे एजेंसीज़ को प्रोवाइड किया जा रहा है, जितने भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ है, चाहे वो हमारा टाइल्स बने, चाहे वो यहाँ पे ब्रिक वगैरह बने, तो उन सबको अगर ये दे दिया जा रहा है वो भी 300 किलोमीटर रेडियस में, और वो भी सारे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है वो यहाँ पे थर्मल पावर प्लांट जो है वो बॉन्ड करेंगे। It means कि ये भी कहा जा रहा है कि चलिए ठीक है पेनल्टी दीजिए, पेनल्टी नहीं देना है तो एक और काम करना है कि अगर आप लोग ये बात नहीं मान रहे हो तो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ना अपना कम से कम जो Fly ash है वो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन के लिए दे दीजिए, और कम से कम आपकी रेंज में जहाँ पे भी ये आपका जो है थर्मल पावर प्लांट है उसके 300 किलोमीटर रेडियस के अंदर अगर जितना भी कंस्ट्रक्शन काम हो रहा है तो वहाँ तक की ट्रांसपोर्टेशन फ्री में आपको जो है पहुँचा देना है। तो ये भी एक बात कही गई है। साथ ही सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का क्या रोल है, तो एक कमेटी है जो कि इसके चेयरमैन के अंदर, यानी कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के जो चेयरमैन है उसके अधीन एक कमेटी है जो कि एग्जामिन करेगी, रिव्यू करेगी और इको फ्रेंडली तरीका यहाँ पे रिकमेंड करेंगे कि कैसे यहाँ पे Fly ash को यूटिलाइज़ किया जाए। साथ ही साथ ये जो central board pollution control board है इनका रियल टाइम डेटा भी होगा ऐश अवेलेबिलिटी का कि हर एक थर्मल पावर प्लांट में कितना ऐश अवेलेबल है और कितना उन्होंने यूटिलाइज़ किया है, सारी डेटा जो है वो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के पास भी होगा। ठीक है, तो ये सारे आप देखो कि न्यू यहाँ पे कुछ इम्प्लीमेंटेशन के लिए आपका रूल्स लाया गया, लेकिन फिर भी ये सारी जो बातें रखी गई हैं इसमें आप देखो कि हंड्रेड परसेंट बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि इसको इम्प्लीमेंट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रॉब्लम आएगी, आप देखो कि पहली प्रॉब्लम तो यही है कि जो लिगेसी ऐश इशू है, यानी कि बहुत लंबे समय से जो ऐश कलेक्ट होते जा रहा है उसको लिगेसी ऐश इशू कहा जा रहा है। तो 1.6 billion tons of legacy ash है जो कि कहाँ तक है, तो मार्च 2019 का बताया जा रहा है और 10 ईयर एक्सटेंशन भी दिया गया है। तो इससे क्या हो पाएगा कि और पाइलिंग अप होगा, यानी कि और जो ऐश की मात्रा है वो बढ़ते जाएगी, तो इसको फिर यहाँ पे टैकल करने में प्रॉब्लम होगा। सेकंड है कि टेक्नोलॉजिकल लिमिटेशन है। आज के डेट में आप देखो कि हमारे जितने थर्मल पावर प्लांट है ना वो टेक्नोलॉजी का यूज़ ही नहीं करते। अच्छा एक चीज़ आप बताओ, चलिए आप छोड़िए, फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन है, ठीक है। <laughs> ये मैं आप लोग से इसलिए नहीं पूछ रही हूँ क्योंकि यहाँ पे बताना ज़रूरी है कि ये एक ऐसा टेक्नोलॉजी है जो कि थर्मल पावर प्लांट को कहा गया है हमारे देश में कि प्लीज़ इस टेक्नोलॉजी को इंस्टॉल कीजिए और जितना सल्फर डाइऑक्साइड का जो इमिशन हो रहा है उसको कम कीजिए। लेकिन हमारे यहाँ जितने भी थर्मल पावर प्लांट है वो अलग लेवल के जो है ढीठ है या थेतर आप कह सकते हो। क्यों? क्योंकि वो लोग इसको मानते ही नहीं, वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते ही नहीं और हमारे यहाँ जो है इस तरीके की इमिशन भी बढ़ते जा रही है। तो मेजोरिटी जो कोल और लिग्नाइट बेस्ड जो यहाँ पे थर्मल पावर प्लांट है ना वो यहाँ पे ड्राई Fly ash कलेक्शन को जो है ना वो प्रोसेस ही नहीं करते, स्टोरेज ही टेक्नोलॉजी ऐसा नहीं है, जिससे क्या होता है कि हमारी जो रिस्क है अनसेफ डिस्पोजल, यानी कि गलत तरीके से जो है हम लोग Fly ash को डिस्पोज करते हैं, ये करना ही पड़ता है, या फिर जितना ऐश जनरेट हुआ है इस चीज़ को छुपाना पड़ता है क्योंकि हमारी कंप्लाइंसेस कॉस्ट और पेनाल्टी बढ़ जाएगी। अगर हम लोग ऐसा नहीं करेंगे, हमारे थर्मल पावर प्लांट ऐसा नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली कि लास्टली उनको पे देना, फाइन देना होगा।
तो इसलिए ये सारी चीज़ों से बचने के लिए जो है एक गलत तरीका भी अपनाया जाता है। तो ये एक अलग से प्रॉब्लम है कि इसको कैसे टैकल किया जाए। साथ ही आप देखो कि पेनल्टी अमाउंट जो है ना वो यहाँ पे बहुत कम है अगर कंप्लाइंस कॉस्ट की बात करें। ये जो फिनेंशियली डिस्करेज कंप्लाइंसेज है, यानी कि थर्मल पावर प्लांट के ऊपर जो यहाँ पे कहा जा रहा है कि वन थाउजेंड पर टर्न्स में यहाँ पे जो पेनल्टी फ़ाइन लगाया जाएगा वो बहुत कम है। तो तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि कंप्लाइंसेस कॉस्ट जो है वो ज़्यादा है पेनल्टी के। अच्छा, इसको समझने का कोशिश कीजिए, पेनल्टी क्या कहा जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए फ़ाइन लगाने की बात की गई है कि वन थाउजेंड पर टन्स के ऊपर जो है यहाँ पे आपका रुपीज़ वन थाउजेंड जो है पर टन्स के ऊपर ये फ़ाइन लगेगा, ठीक है। और कंप्लाइंसेस की अगर बात करें कि जो इस, इस सारे रूल्स को नहीं मान रहे ना, तो उनको क्या करना होगा कि अगल बगल जो थ्री हंड्रेड किलोमीटर रेडियस में जितने भी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ चल रही है तो उसको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है सारे एशेज़ को वो ट्रांसपोर्ट करे, और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी जो है ना वो यहाँ पे थर्मल पावर प्लांट ही देंगे। तो ये हो गया आपका कंप्लाइंस कॉस्ट और ये हो गया यहाँ पे पेनल्टी कॉस्ट। तो हर एक पर टन्स में वन थाउजेंड रुपीज़ देना होगा। तो यही चीज़ कहा जा रहा है कि कंप्लाइंस कॉस्ट ज़्यादा है, यानी कि फ्री ऑफ कॉस्ट में जो ट्रांसपोर्ट करना होगा उनको, जितने भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ है वहाँ जाकर पहुँचाना होगा Fly ash को, तो ये ज़्यादा महंगा पड़ रहा है ट्रांसपोर्टेशन, ये ज़्यादा महंगा पड़ रहा है टीपीपी को। तो ये चीज़ कहा जा रहा है कि थर्मल पावर प्लांट जो है इस तरीके का कंप्लाइंसेस कॉस्ट जो बढ़ते जा रही है उसको ये बियर नहीं कर सकते, अफोर्ड नहीं कर सकते। जो पेनल्टी है वो सस्ती लग रही है, यानी कि वन थाउजेंड पर टन्स के ऊपर के हिसाब से आप लगा लो, लेकिन इस तरीके का काम मत करो कि थ्री हंड्रेड किलोमीटर तक ट्रांसपोर्ट भी करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट जाकर देना है, तो ये कंप्लाइंसेस कॉस्ट जो है ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइए कि पेनल्टीज़ क्या है, कंप्लाइंसेस कॉस्ट क्या है, ये दोनों आपके माइंड में क्लियर होनी चाहिए। साथ ही साथ कहा जा रहा है कि लिमिटेड डेटा है जो कि थर्मल पावर प्लांट के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। ऑब्वियस है, आपको पता है कि हमारे देश में डेटा जो है बहुत पुअर तरीके से जनरेट होता है और किसी भी फील्ड में आप देख लो तो एक एक्यूरेट डेटा की ही कमी है। तो वही चीज़ कहा जा रहा है कि डेटा भी जो यहाँ पे थर्मल पावर प्लांट के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है वो लिमिटेड है। हर एक थर्मल पावर प्लांट जो है जितना Fly ash जनरेट करते होंगे उतना थोड़ी बताते होंगे, उतना थोड़ी यहाँ पे बताते होंगे कि वो कितना जनरेट कर रहे हैं, वो उसका फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट ही बताते होंगे। तो ये भी चीज़ कहा जा रहा है। अब वे फॉरवर्ड में यहाँ पे बताया गया है कि कंप्लाइंसेस इंश्योर करना है एक इनोवेटिव मॉनिटरिंग के थ्रू। जैसे आप समझो कि यूज ड्रोन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आज के डेट में ड्रोन का इस्तेमाल जो है आप समझते हो कि अमेजन वगैरह भी इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिए। अब ये पाकिस्तान के आप देखो कि श्रीनगर में जो है इंडियन एयरफोर्स में वहाँ स्टेशन में जो है वो ड्रोन का इस्तेमाल करके बम गिरा रहे हैं, तो वो लोग भी हाईटेक हो गए। तो हम लोग भी जो है ड्रोन का इस्तेमाल करके इस तरीके का ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं, सैटेलाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे कि स्ट्रॉन्गर पेनल्टी रिजिम हमारे पास हो। साथ ही साथ साइंटिफिक जो है Fly ash डिस्पोजल मेथड होना चाहिए। एक्चुअली ये चीज़ होनी चाहिए। जैसे आप देखते हो कि हमारे देश में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट डिस्पोजल की बात की जाती है और सॉलिड वेस्ट और वेट वेस्ट को अलग तरीके से जो है सेग्रीगेट करने की बात की जाती है। तो वैसे ही जो ये Fly ash भी है ना, तो जो सूखे Fly ash है उसका अलग सिस्टम होना चाहिए और जो गीले Fly ash है उसका अलग सिस्टम होना चाहिए। साथ ही यहाँ पे आप देखो कि जितने भी प्रोस्पेक्टिव यूज़र्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना होगा स्टैंडर्डाइज के साथ, यानी कि ऐश ट्रैक है। ये ऐश ट्रैक क्या है, तो एक ऑनलाइन आपका जो है मोबाइल ऐप बनाया गया है जिसमें जितने भी Fly ash यूज़र है उनको लिंक करना है, जितने भी पावर प्लांट एग्जीक्यूटिव है जहाँ से जनरेट हो रहा है Fly ash उनको लिंक करना है, और ये ऐप के थ्रू ही उनको यहाँ पे ट्रेस किया जाएगा कि हाँ कितने थर्मल पावर प्लांट है और उनमें से कितना जो है Fly ash जनरेट हो पा रहा है। तो एक अच्छा तरीका है जिससे कि आपका ट्रांसपेरेंसी निकल कर आएगा। साथ ही हमें इंडस्ट्री एकेडमिक पार्टनरशिप को इंकरेज करने की ज़रूरत है और Fly ash को इंट्रोड्यूस करें एज अ सब्जेक्ट जो कि एकेडमिक करिकुलम में हो, जिससे कि आप देखो कि अगर इसके बारे में स्टडी होगी, रिसर्च होगी, तो एक इनोवेटिव आइडिया निकल कर आएगा, एक इनोवेटिव यूज़ होगा कि हाँ हम लोग और कहाँ कहाँ और कितने बेहतर तरीके से Fly ash को यूज़ कर सकते हैं। साथ ही थर्मल पावर स्टेशन की बात करें तो इनको भी एक्सप्लोर करना चाहिए। साथ ही जितने भी तरीके के मोड्स है Fly ash यूटिलाइजेशन का उसको प्रमोट करना चाहिए। ऐसे नहीं है कि जब तक सरकार जो है जितने तरीका जितना फील्ड यहाँ पे प्रोवाइड किए हैं उसी में सिर्फ थर्मल पावर प्लांट जो है अपने Fly ash को यूटिलाइज़ करे, ऐसा नहीं होना चाहिए। उनके पास भी, उनको भी एक फ्रीडम दीजिए, उनके पास भी ये पावर हो, उनको भी फ्रीडम हो कि उनको लगता है कि कहीं अच्छे तरीके से बेहतर तरीके से वो इस्तेमाल कर सकते हैं Fly ash का, तो उनको फ्रीडम होना चाहिए कि हाँ वो उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। Okay, so these are the way forward जो कि बताया जा रहा है कि हम लोग निजात पा सकते हैं। चलिए आइए इससे रिलेटेड न्यूज़ भी देख लेते हैं। एक है national mission on use of biomass in coal based thermal power plant by ministry of power. तो इसके बारे में क्या रखा गया है, it means कि ये समझिए कि यूज़ ऑफ बायोमास कहा जा रहा है कि बायोमास का इस्तेमाल करेंगे, वो भी यहाँ पे coal based thermal power plant में। ये जो प्रपोज्ड मिशन है, एक्चुअली जो इशू है हमारे देश में एयर पॉल्यूशन को लेकर, उसके इशू को कहीं ना कहीं एड्रेस किया जाएगा, क्योंकि आप देखते हो कि स्टबल बर्निंग बहुत ज़्यादा की जाती है। तो अब ये स्टबल बर्निंग होता क्या है, आप लोग देखो कि ये अक्टूबर तक देखने को मिलेगा कि जो पंजाब हरियाणा में जब खरीफ क्रॉप की हार्वेस्टिंग होती है तो उस समय जब पूरी तरीके से जो है फसलों की कटाई होती है तो उसके बाद जो उसके बाई प्रोडक्ट्स होते हैं ना वो पूरे ज़मीन में बिखर जाते हैं। अब किसानों के पास कोई और ऑप्शन नहीं होता है तो किसान क्या करते हैं, उसको ओपन गार्डन में पूरा जला देते हैं। जलाकर वो खेत साफ़ करते हैं, फिर उसके बाद रबी क्रॉप की जो है उसकी तैयारी करते हैं कि फिर वो सारे बीज को जो है जो बोना है। तो इसके लिए आप देखो कि जब ओपन गार्डन में इस तरीके से जितने भी घास फूस होते हैं और जो भी बाई प्रोडक्ट होता है क्रॉप के, उसको जला देने से जो है एयर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा धूल धुएँ निकलते हैं। तो पंजाब हरियाणा वाले एरिया में तो एयर पॉल्यूशन होता ही है, लेकिन क्योंकि आपको दिल्ली एनसीआर वाले रीजन में भी देखने को मिलेगा कि वो एकदम नियर बाई है, तो वहाँ पर भी एयर पॉल्यूशन की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और ये एक बार नहीं, दो बार नहीं, ये कई सालों से चलते आ रहा है और हर साल की कहानी है ये, इस साल भी आपको देखने को मिलेगा। और उसी समय अक्टूबर एंड और अक्टूबर एंड या फिर नवंबर में दिवाली होती है, तो दिवाली में फिर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऑर्डर निकलता है कि क्रैकर्स नहीं जलाने हैं या फिर ग्रीन क्रैकर्स भी हमारे यहाँ प्रमोट किया जाता है। अच्छा, आप लोग बताइए कि जो ग्रीन क्रैकर्स लाए गए थे वो तीन तरीके के लाए गए थे। तो उन तीनों का नाम बताइएगा कि तीनों का नाम क्या है, ठीक है। तो यही चीज़ है कि जो स्टबल बर्निंग की जाती है उससे एयर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो उसको एड्रेस किया जाएगा। और जो कार्बन फुटप्रिंट है थर्मल पावर प्लांट का, क्योंकि थर्मल पावर प्लांट से आप जानते हो कि कार्बन जनरेशन बहुत ज़्यादा हो रही है और होते ही रह रही है। और क्योंकि हम लोग कोयले का इस्तेमाल करते हैं तो कोयले से आपको पता है कि ब्लैक कार्बन ब्राउन कार्बन निकलते हैं, यानी कि अगर कोयले पूरी तरीके से कंबशन नहीं होते तो उससे जो काला धुआँ है जो कि बहुत ज़्यादा एयर पॉल्यूशन कंट्रीब्यूट करता है, तो इस तरीके के धुएँ के कारण जो है आप देखो कि और ज़्यादा एयर पॉल्यूशन होती है। तो मेनली यहाँ पे कहा जा रहा है कि इन सारे प्रॉब्लम्स को टैकल किया जाएगा। एक बार अगर ये लॉन्च हो गया तो काफ़ी ऑब्जेक्टिव को हम लोग अचीव कर पाएंगे। It means कि हमारी जो को फायरिंग की लेवल है वो इंक्रीज़ हो पाएगी, दो डिफरेंट तरीके के फ्यूल का कंबशन हो पाएगा सेम कंबशन सिस्टम में, और आज की डेट में फाइव परसेंट ये higher level of carbon neutral power generation देखने को मिलता है। साथ ही रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ लाया जाएगा जिससे कि बेटर तरीके से जो है high amount of silica alkalis जो बायोमास पैलेट में होते हैं उसको हैंडल कर पाएंगे। साथ ही जो कांस्टेंट है कि supply chain of biomass pellet का, तो इसकी भी जो सप्लाई चेन है उसको भी हम लोग जो रुका हुआ है उसको हम लोग यहाँ पे फैसिलिटेट कर पाएंगे। साथ ही जो रेगुलेटरी इशू है बायोमास, बायोमास को फायरिंग का, तो उसको हम लोग एड्रेस कर पाएंगे। अच्छा, ये समझिए कि बायोमास होता क्या है। टाइप्स ऑफ बायोमास देखिए, ये जितने भी कचड़े होते हैं उसको आप बायोमास कह सकते हो। लकड़ियाँ हो गई, लैंडफिल गैस हो गए, अल्कोहल फ्यूल हो गए या फिर क्रॉप्स हो गए, जो सब कुछ जो है ना एक समय के बाद पूरा डिकम्पोज हो जाता है, मिट्टी में जो मिल जाते हैं और काफ़ी हेल्दी होता है, तो इसे हम लोग यहाँ पे बायोमास कहते हैं, ठीक है। अब pros and cons of biomass energy की बात कर लेते हैं। तो इससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा अगर कचड़े को हम लोग इस्तेमाल करेंगे बायोमास के रूप में, अगर हम लोग यूज़ करेंगे इसको, तो अच्छा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लैंडफिल नहीं करना होगा, कचरे फेंकना नहीं होगा। ये चीप भी होता है, इससे एनर्जी जो है आपका सस्ते रेट में जनरेट कर सकते हैं। साथ ही आप देखो कि एनर्जी जनरेशन्स के लिए बायोमास जो है काफ़ी इको फ्रेंडली भी है, क्योंकि यहाँ पे सल्फ़र और मरकरी की इमिशन भी नहीं देखने को मिलता है। लेकिन कॉन्स क्या है, इसकी डिसएडवांटेज क्या है कि इससे कहीं ना कहीं एयर पॉल्यूशन होता है। चलिए सल्फ़र और मरकरी की यहाँ पे प्रोडक्शन नहीं हो रही है, I mean to से कि इमिशन नहीं हो रही है, बट यहाँ पे किसी और गैस का ज़रूर इमिशन होता है। साथ ही ट्रीज़ जो है उसको कट करने पड़ेंगे, अब पेड़ पौधे काटने पड़ते हैं। साथ ही एनर्जी क्रॉप्स जो है वो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन ले लेते हैं। तो ये सारे बायोमास एनर्जी की जो है प्रॉस एंड कॉन्स। ओके, तो इसको समझने का कोशिश कीजिए कि बायोमास का यूज़ हम लोग क्यों जो है coal based thermal power plant में कर रहे हैं। और यहाँ पे एक बात किया जा रहा है कि बायोमास को फायरिंग, तो ये है क्या, देखिए एक फनेल होता है, फनेल या फिर मैं बर्नर कहूँ, जहाँ पे बायोमास को रख कर जो है उसको प्रोसेस किया जाता है जिससे कि एनर्जी जनरेट होती है। तो बायोमास को फायरिंग में ज़्यादा से ज़्यादा बायोमास को ऐड ऑन करना, चाहे biomass in the form of wastage, wood या फिर आप लोग जितने भी टाइप्स देखे उन सबको यूज़ करना जो है हम लोग यहाँ पे बायोमास को फायरिंग कह रहे हैं। So this is all about this topic. अभी हम लोग इसको पढ़ चुके हैं, न्यू Fly ash यूटिलाइजेशन। अब देखते हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी में क्वेश्चन क्या आए हैं।
तो इसको सॉल्व करने का कोशिश कीजिए। सबसे पहले पूछा जा रहा है कि आपको यहाँ पे तीन स्टेटमेंट है, करेक्ट बताना है। फर्स्ट है कि कोल ऐश यहाँ पे आर्सनिक, लीड और मरकरी होते हैं। सेकेंड है कि कोल फायर्ड पावर प्लांट जो है वो सल्फर डाइऑक्साइड और जो नाइट्रोजन ऑक्साइड है उसको रिलीज़ करते हैं एटमॉस्फेयर में। थर्ड है कि हाई ऐश कंटेंट जो है वो ऑब्जर्व किया गया है इंडियन कोल में। तो आपको बताना है कि करेक्ट कौन सा है। थोड़ा सा पॉज कीजिए, इसके आंसर ज़रूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, क्योंकि मैं आंसर यहीं पे बता देना चाहती हूँ जिससे कि आपकी कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी निकल कर आए। अभी हमने देखा कि इंडियन कोल की जो यहाँ पे क्वालिटी होती है वो बहुत लो होती है। बहुत लो क्वालिटी होने के कारण हमारा जो ऐश कंटेंट है वो ज़्यादा होता है। तो third statement is absolutely correct. तो एक ऑप्शन हमारा गया। और फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो अभी अभी हमने देखा कि कोल के जो Fly ash है उसमें आर्सनिक, लीड, मरकरी सब होते हैं। तो first statement is also correct. तो हमारा यहाँ पे डायरेक्ट आंसर निकल कर आ गया, चाहे आपको यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट के बारे में पता हो या ना हो, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हो कि कोल फायर्ड जो पावर प्लांट होते हैं, ऑब्वियसली कि यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड, क्योंकि सल्फर इमिशन बहुत ज़्यादा होता है, नाइट्रोजन की ऑक्साइड देखने को मिली है, तो ये सारी चीज़ जो है कॉमन है कि जिससे इमिशन होती ही है। तो यहाँ पे सारे स्टेटमेंट करेक्ट है, all the above statements are correct. तो देखिए UPSC में कुछ ऐसा नहीं है कि अतरंगी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जो आप पढ़ रहे हो, जो आपके करंट अफेयर्स में चल रहा है, जो दिन दुनिया की बात है, दिन दुनिया तो छोड़ दीजिए हमारे देश की बात है, अगर उसको आप सही से समझ के चल रहे हो तो क्वेश्चन सॉल्व करने में आपको ज़्यादा आसानी नहीं होगा। तीन जितने भी स्टेटमेंट होते हैं मैं उसको हमेशा जैकपॉट क्वेश्चन कहती हूँ, क्योंकि आप देखो कि यहाँ पे तीन में से कम से कम आपको एक या दो तो पता होना चाहिए कंफर्म। थर्ड आपको पता है तो एक ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया, फर्स्ट आपको पता है तो बस आपका डायरेक्ट आंसर निकल गया। सेकंड के बारे में आप कंफर्म हो या ना हो डजेंट मैटर, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हमने देख लिया ये आर्टिकल। अब आइए नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं, स्नो लेपर्ड के बारे में देखते हैं। रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि world wide fund India report यहाँ पे हाईलाइट कर रहे हैं कि हमें अर्जेंट नीड की ज़रूरत है कि जिस तरीके का गैप देखने को मिल रहा है स्नो लेपर्ड का। स्नो लेपर्ड कहने का मतलब है कि जो हिमालय वाले स्नो वाले रेंज में रहते हैं, उनकी कंजर्वेशन एफर्ट्स को हमें इंप्रूव करना है क्योंकि लगातार इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन होते जा रही है। अगर हम लोग स्नो लेपर्ड के बारे में कुछ यहाँ पे बेसिक चीज़ें देखें कि किस किस कंट्री में पाए जाते हैं, तो हमारे देश के अलावा ये चाइना, कजाकिस्तान, मंगोलिया तक पाए जाते हैं। ये आप रेंज देख सकते हो, चाइना का अल्टाई, टियन शान, मंगोलिया, रशिया, ये नदर्न रेंज है। उसके अलावा आप देखो कि Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Xinjiang province जो चाइना का है वहाँ पाए जाते हैं। उसके बाद खाखरक्रून और हिंदू कुश रेंज में पाए जाते हैं, ये अफगानिस्तान में आता है। साथ ही तिब्बतन प्लेटू में है, साउथ चाइना में है, इंडिया, नेपाल, भूटान में है। तो ये पूरा हिमालय वाला जो रेंज है और जो सेंट्रल एशिया है, इसमें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि ये पूरा स्नो लेपर्ड का रेंज है। ओके, तो ये बेसिक फैक्ट्स एंड फिगर हो गई। अब ये जो रिपोर्ट आया है इसमें क्या हाईलाइट किया जा रहा है, इसमें बताया जा रहा है कि 330 मिलियन पीपल्स जो है वो 10 किलोमीटर ऑफ रिवर्स के रेंज में रहते हैं, जहाँ से स्नो लेपर्ड के हैबिटाट जो है जहाँ पे स्नो लेपर्ड रहते हैं वहाँ से रिवर ओरिजिनेट होती है, तो 10 किलोमीटर वाइड तक यहाँ पे इतने लोग रहते हैं। सिर्फ 14 से 19% स्नो लेपर्ड जो है वो प्रोटेक्टेड है और सिर्फ 35% जो करंट स्नो लेपर्ड रेंज है वो प्रिडिक्ट किया गया है कि वो अभी 2070 तक रहने वाले हैं, क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, स्नो लेपर्ड है यानी कि इनका घर आप देखते हो कि जो हैबिटाट है, रहने का जगह है, वो कहीं ना कहीं हिमालय स्नो से ही रिलेटेड है। तो जिस तरीके से क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जिस तरीके से हमारी जो, अ, ग्लेशियर है वो पिघलते जा रही है, तो आगे आने वाले दिनों में इनका हैबिटाट लॉस होगा, जिसके कारण देखने को मिलेगा कि हैबिटाट लॉस होगा तो ऑब्वियस है कि इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन होते जाएगी। साथ ही यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो 221 से लेकर 450 स्नो लेपर्ड्स हैं जिनको एनुअली मारा जाता है, क्योंकि स्नो लेपर्ड्स उनकी स्किन वगैरह काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं ट्रेड में, तो इनको इलीगल तरीके से जो है मारा भी जाता है। स्नो लेपर्ड की अगर हम लोग बात करें तो साइंटिफिक नेम इनका पैंथेरा यूनसिया है, जो कि क्लोजली रिलेटेड है किससे, तो जो बिग कैट होते हैं पैंथेरा टिग्रिस, जिसे हम लोग टाइगर कहते हैं, उसी से रिलेटेड है। इनकी आईयूसीएन में अगर रेड लिस्ट में अगर इनका कैटेगरी देखें तो वल्नरेबल स्पीसीज़ में ये आते हैं और ये प्रेफर करते हैं कहाँ रहना, तो ठंडे जगह पे, एरिड जगह पे, या फिर माउंटेन एरिया है तो बैरन होना चाहिए, पूरा ग्रीनरी माउंटेन एरिया की इनकी ज़रूरत नहीं होती है। और हाइट हो हिमालय का जो कि 3000 है, 5000 मीटर है तिब्बतन प्लेटू में, तो इस जगह पे ये रहना पसंद करते हैं। ओवरऑल अगर हम लोग ज्योग्राफिक रेंज देखें तो 12 हाई एशिया नेशन में ये रहते हैं। और मेन प्रे अगर हम लोग देखें एनिमल्स स्नो लेपर्ड का, तो ये सिबेरियन इबेक्स गोट है जिनको ये खाते हैं, ये शिप है, ब्लू शिप है, तो इस तरीके का आप देख सकते हो। अब ये देखते हैं कि क्या क्या ऐसे स्टेप्स लिए गए हैं इंडिया के द्वारा जो कि स्नो लेपर्ड की जो यहाँ पे पॉपुलेशन कम हो रही है उनको हम लोग टैकल कर सके। तो इंडिया में आप देखो स्नो लेपर्ड की जो हैबिटाट है वो तीन तरीके से डिवाइड किया गया है फॉर बेटर कंजर्वेशन। सबसे पहले हेमिस स्पीति है। हेमिस स्पीति आपको लद्दाख और हिमाचल प्रदेश वाला एरिया देखने को मिलेगा। नंदा देवी गंगोत्री है जो कि उत्तराखंड में है, एंड then Kanchenjunga Tawang है जो कि सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश है। तो मेनली आप देखो कि 5 स्टेट है जहाँ पे इस तरीके का काम किया जा रहा है इनको कंजर्वेशन करने के लिए। लद्दाख एंड हिमाचल प्रदेश एक साथ है, उत्तराखंड एक साथ है एंड सिक्किम एंड अरुणाचल प्रदेश एक साथ है। तो ये तीन एरिया में डिवाइड किया गया है। 2009 में पहली बार इंडिया के द्वारा प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड जो है वो लॉन्च किया गया, जिससे कि हमारे देश में जितने भी स्नो लेपर्ड है उनके रहने की जगह को कंजर्व किया जाएगा। फिर 10 साल के बाद 2019 में इंडिया के द्वारा पहली national snow leopard population assessment किया गया, जिसमें कि कैमरा ट्रैप और साइंटिफिक सर्वे के इस्तेमाल से ये देखा गया कि हमारे देश में अब कितने स्नो लेपर्ड बचे हैं। उसके बाद हिमाल संरक्षक एक कम्युनिटी वॉलंटियर प्रोग्राम है जो कि 2020 में ये लाया गया, जिसमें कि आप देखो जहाँ पे भी स्नो लेपर्ड रहते हैं ना इंटरनेशनल लेवल पे, तो जहाँ पे भी स्नो लेपर्ड रहते हैं तो उनके अगल बगल रहने वाले लोगों को यहाँ पे जागरूक किया गया कि आप इस तरीके से इनके रहने का जगह जो है हैबिटाट है उनको कंजर्व कीजिए। और मेनली आप लोग देखो कि इंटरनेशनल स्नो लेपर्ड डे जो है ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर को ये सेलिब्रेट किया जाता है। This is again very important क्योंकि ये डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। ग्लोबली अगर देखें तो इंडिया जो है वो ग्लोबल स्नो लेपर्ड और इकोसिस्टम प्रोटेक्शन प्रोग्राम का ये पार्ट भी है।
2013 से, और हम लोग बिश्केक डिक्लेरेशन 2017 में भी साइन किए हैं। बिश्केक डिक्लेरेशन आपसे डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा कि किस टॉपिक से रिलेटेड है या फिर किस स्पेसीज से रिलेटेड है, क्या ये डॉल्फिन से रिलेटेड है या फिर क्रोकोडाइल है या फिर घड़ियाल है या फिर आपका ये है टाइगर है, लेपर्ड है, क्या है। तो याद रखना कि बिश्केक डिक्लेरेशन ये हमारे स्नो लेपर्ड के लिए है। साथ ही क्यों? क्योंकि स्नो लेपर्ड और इनके रहने की जगह को प्रोटेक्ट कर सके। वर्ल्ड वाइड फंड इंडिया है जो कि यहाँ पे सेव आवर स्नो लेपर्ड ये रन कर रहे हैं इसके कंजर्वेशन के लिए। अगर हम लोग यहाँ पे स्नो लेपर्ड की प्रोटेक्शन का स्टेटस देखें इंडिया में, तो एक्चुअली इंडियन वाइल्ड लाइफ जो एक्ट है 1972 में, तो एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन दिया जाता है स्केड्यूल वन में कि इनके लिए जो है ट्रेड वगैरह भी परमिट नहीं है। और साथ ही साथ आप देखो कि 22 क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज़ में इनको लिस्ट किया गया है स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम में, ठीक है। कंक्लूजन में बताया जा रहा है कि जो कंजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन है स्नो लेपर्ड का, ये फर्दर और ज़्यादा इन्हेंस करने की ज़रूरत है, क्योंकि हम लोग देख ही रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा हमारे पास एविडेंस भी है कि हाँ इनकी पॉपुलेशन कम हो रही है। और साथ ही साथ हम लोग को टेक्नोलॉजी का भी यूज़ करना चाहिए, जैसे जेनेटिक असेसमेंट हो, कैमरा ट्रैप सर्वे हो कि कैमरा एक जगह लगा दिया जाता है जहाँ उनका रहने का जगह है ना, वहाँ पे कैमरा लगा दिया जाता है और फिर ट्वेंटी थर्टी डे के इंटरवल में देखते हैं कि हाँ उस कैमरे के थ्रू कि कितने वहाँ पे एक्चुअल स्नो लेपर्ड रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ठीक है। और जैसे आप देखते हो कि स्नो लेपर्ड या फिर किसी भी स्पेसीज़ को कोई डिजीज़ ऐसा हो जाता है तो उसकी डिजीज़ के नॉलेज के बारे में भी यहाँ पे इम्प्रूव करने के बारे में बातें की गई हैं। फाइन। थ्रेट क्या क्या है, क्या क्या परेशानी है स्नो लेपर्ड को? तो सबसे पहले तो क्लाइमेट चेंज है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रही है, ग्लेशियर जिस तरीके से पिघलते जा रहे हैं तो हमारे इकोसिस्टम को काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट हो रहा है। ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट भी आपको देखने को मिलेगा। स्नो लेपर्ड जो है वो आप लोग देखो कि कई बार लोकल कम्युनिटीज़ में इंक्लूड आ जाते हैं, जैसे रहने का जगह पे भी आ जाते हैं। लॉकडाउन में कई बार ऐसी वीडियोस देखने को मिला कि टाइगर हो गए या फिर आपके लेपर्ड हो गए, ये घर तक घुस जाते हैं, एरिया में आ जाते हैं, तो लोग ऑब्वियस है कि उनको मार देते हैं या फिर रेस्क्यू वाले आकर इनको लेकर चले जाते हैं। लॉस ऑफ प्रे है, यानी कि जिसके ऊपर ये डिपेंडेंट है, स्नो लेपर्ड जिनको खाते हैं, जिनको खाकर वो ज़िंदा रहते हैं, उनकी भी हैबिटाट लॉस क्लाइमेट चेंज के कारण वो भी ख़त्म हो रहे हैं। साथ ही पोचिंग वगैरह होता है, इनको मारा जाता है इंटरनेशनल ट्रेड के लिए, क्योंकि इनकी स्किन वगैरह काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होती है। Okay, so this is all about the snow leopard. तो इसके बारे में I hope कि आपको ध्यान होना चाहिए। ये सारे जो स्पेसीज है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बनने की चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा होती है। Coming to the last article of environment lesson, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे used cooking oil based biodiesel. तो रिसेंटली जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन है, आईओसी है, उनके द्वारा यहाँ पे डीजल की सप्लाई को किक्ड ऑफ किया गया है और यहाँ पे कहा जा रहा है कि बायोडीजल के साथ इसको ब्लेंड किया जाएगा, जो भी हमारे यहाँ पे यूज्ड कुकिंग ऑयल है। देखिए यूज्ड कुकिंग ऑयल क्या होता है, एक बार जब आप तेल गर्म करते हो उसमें आप समझो कि पापड़ छान रहे हो, तो छान के निकाल लेते हो, यानी कि वो एक बार यूज्ड हो गया है। फिर उसके बाद आप देखो कि शाम में भी पापड़ खाने का मन करे तो उसी में आप छान लिए, यानी कि वो डबल यूज्ड हो गया। तो यूज्ड कुकिंग ऑयल जो है एक तरीके का ऑयल होता है और वो एक फ़ैट भी है जो कि हम लोग कुकिंग के पर्पज़ से या फिर फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में उसको फ्राई करने के पर्पज़ से यूज़ करते हैं।
या फिर आप रेस्टोरेंट वगैरह में देखो, फास्ट फूड जगह पे देखो, जो कि बहुत ज़्यादा जो है कंज्यूमर लेवल पे जो है कंज्यूम करने के लिए उसको यूज़ किया जाता है, हाउस होल्ड में भी यूज़ किया जाता है। तो मेनली ये जो यूज्ड कुकिंग ऑयल है ना, इसमें आपका सिर्फ फैट होता है, ऑयल होता है, ग्रीस होता है, जो कि उसको पहले भी हम लोग बनाने के लिए, खाने बनाने के लिए यूज़ कर चुके हैं। और इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारे रॉ मटेरियल का, जिससे कि हम लोग बायोडीजल को यहाँ पे प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो यूज्ड कुकिंग ऑयल बहुत अच्छा है कि जिससे बायोडीजल जो है वो यहाँ पे प्रोड्यूस होता है। साथ ही इसको हम लोग साबुन बनाने में, कॉस्मेटिक में, कुकिंग ऑयल में, एनिमल फीड में, जो एनिमल्स वगैरह खाते हैं उनके लिए अलग से जो खाना वगैरह बनता है वो आप देखते हो पैकेट फूड वगैरह आता है, तो उसमें यूज्ड कुकिंग ऑयल का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है, ठीक है। लेकिन ये समझते कि बेनिफिट क्या होगा बायोडीजल अगर हम लोग यहाँ पे यूज्ड कुकिंग ऑयल से बनाते हैं। तो हेल्थ के पर्सपेक्टिव से अगर हम लोग देखें तो यूज्ड कुकिंग ऑयल का जो यूज़ है मैन्युफैक्चरिंग बायोडीजल में, तो इससे काफ़ी ज़्यादा जो है हेल्प हो पाएगा लोगों के लिए जो कि बहुत ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम से चल रहे हैं, सीरियस डिजीज़ से चल रहे हैं। जैसे कि आप देखो कैंसर वगैरह है, अल्जाइमर डिजीज़ देखने को मिलता है, कई बार लीवर डिजीज़ है या फिर हाइपरटेंशन है। तो ये सारी चीज़ें जिस भी लोगों लोग इस तरीके की बीमारी से ग्रसित हैं, तो उसमें जो है ना रीयूज्ड और बर्न कुकिंग जो मीडियम होता है उसको यहाँ पे रिमूव किया जाएगा फूड चेन से। तो ये बेटर है, यानी कि बायोडीजल जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया आपका हेल्थ पर्सपेक्टिव से। और ओवरवेट और जो ओबेसिटी है, यानी कि जो मोटापा है, वो आज के डेट में मेजर कॉज ऑफ कंसर्न है, क्योंकि यहाँ पे यूज्ड कुकिंग ऑयल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, तो उससे मोटापे वगैरह बढ़ जाते हैं। Environment की अगर हम लोग बात करें तो यूज्ड कुकिंग ऑयल जो है जब इसको डिस्चार्ज किया जाता है बिना ट्रीटमेंट के, तो बहुत सारे जो ड्रेनेज सिस्टम है वो क्लॉग हो जाते हैं, यानी कि जो नालियाँ वगैरह होती है, गड्ढे वगैरह होते हैं, वो सब जो है ना जम जाते हैं वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे पानी वगैरह फ्लो नहीं हो पाता। तो उससे आप जानते हो कि Environment में कितना ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होता है। इकॉनमी के अगर बेसिस से देखें हम लोग तो इंडिया में 2700 करोड़ लीटर्स ऑफ कुकिंग ऑयल है जो कि हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं out of 140 crore used cooking oil से, जिसको कि हम लोग बल्क कंज्यूमर से कलेक्ट करते हैं, जैसे कि रेस्टोरेंट हो गया या फिर होटल हो गया, कैंटीन हो गया, जिसमें कि आप लोग देखो कि वो बार बार एक ही तेल में छान छान के हमें खाना देते हैं। तो आप लोग को पता है कि जब आप लोग चाय पीने जाते हो, चाहे ढाबा में जाओ छोटे से या फिर बड़े रेस्टोरेंट में भी जाओ, तो जो चाय पत्ती होते हैं ना वो यूज्ड चाय पत्ती को ही बार बार यूज़ करते हैं, तो उससे चाय की टेस्ट थोड़ी उनकी अलग हो जाती है। साथ ही साथ आप देखो कि जब रेस्टोरेंट वगैरह का खाना इतना अच्छा क्यों लगता है, क्योंकि वो इतना अनहेल्दी होता है ना, तो हम लोग घर में हेल्दी खाना खा के हम लोग को लगता है कि ये टेस्ट ख़राब है, बाहर जाते हैं तो हमें सिर्फ अनहेल्दी खाना मिलता है तो वो लगता है कि काफ़ी टेस्टी है। तो वो लोग यूज्ड कुकिंग ही ऑयल वो लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। और इससे क्या होगा कि जो हमारा ऑयल इंपोर्ट है वो भी रिड्यूस हो पाएगा। इकॉनमी के बेसिस से अगर हम लोग देखें, अच्छा है ना कि जो यूज्ड कुकिंग ऑयल है अगर हम लोग इतने डिफरेंट जगह से, हर एक जगह से मिल जाएगा, घरों से मिल जाएगा, होटल से मिल जाएगा, रेस्टोरेंट वगैरह सब जगह से मिल जाएगा, तो उससे हम लोग बायोडीजल जो है बना पाएँ। और जो यहाँ पे रेसिड्यू है या फिर वेस्ट ऑयल है, ये कचरा कचरा <laughs> कच्चा मटेरियल हो जाएगा हमारे बायोफ्यूल के लिए, कि बायोफ्यूल जैसे ये काम भी करेगा।
देखिए हमारे देश में जो है ना, अच्छा हाँ, बायोडीजल के बारे में बेसिक समझिए कि बायोडीजल होता क्या है। देखिए एक ऑल्टरनेटिव फ्यूल है ये, आपका जैसे फॉसिल डीजल होता है ना या कन्वेंशनल डीजल है, उसी के जैसा आपको देखने को मिलेगा। इसको हम लोग वेजिटेबल ऑयल से, एनिमल ऑयल से या फिर जो वेस्ट कुकिंग ऑयल है उससे भी हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं। साथ ही साथ जो प्रोसेस है जिससे हम लोग ये सारे ऑयल को बायोडीजल में जो कन्वर्ट करते हैं ना, इस प्रोसेस को हम लोग ट्रांस एस्टेरिफिकेशन भी कहते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है कि ये पूछ लिया जाएगा कि ट्रांस एस्टेरिफिकेशन किसे कहते हैं। तो ये एक प्रोसेस है जिसमें तेल को हम लोग बायोडीजल में कन्वर्ट करते हैं। ये कार्बन न्यूट्रल होता है, इसमें आपका कार्बन इमिशन नहीं देखने को मिलेगा। और जो ऑयल सीड है ना वो same amount of carbon dioxide को एब्जॉर्ब भी करते हैं जितना हम लोग फ्यूल को जब कंबस्ट करते हैं, जैसे हम लोग व्हीकल वगैरह ड्राइव करते हैं, टू व्हीलर हो या फिर टू व्हीलर राइड करें या फिर फोर व्हीलर ड्राइव करें, तो उसमें जो हमारा पेट्रोल वगैरह कंबस्ट होता है तो उसके कंपैरिजन में आप देखो तो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत निकलता है। लेकिन यही चीज़ है कि अगर हम लोग ट्रांस एस्टेरिफिकेशन करते हैं यानी कि ऑयल से बायोडीजल में कन्वर्ट करते हैं तो ये कार्बन न्यूट्रल होता है, ठीक है। और साथ ही आप देखो कि रैपिडली ये बायोडिग्रेडेबल है, यानी कि बहुत आसानी से ये मिट्टी में मिल भी जाता है और कम्प्लीटली नॉन टॉक्सिक है कि हमारे लिए, हमारे हेल्थ के लिए और Environment के हेल्थ के लिए ये इतना ज़्यादा गंदा नहीं है, प्रदूषण नहीं फैलाता है। तो हर एक तरीके से आप देख सकते हो कि बायोडीजल जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही यहाँ पे देखिए तो बायोडीजल साइकिल का कि किस तरीके से इसको यूज़ करते हैं। देखिए बीज है, एक पौधा निकल रहा है, उससे हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं क्रूड कच्चा ऑयल जो वेजिटेबल ऑयल होता है, फिर उसको रिफाइन किया जाता है। तो आप लोग रिफाइंड वेजिटेबल ऑयल भी यूज़ करते हैं, जिसको हम लोग refined oil refined refined oil होता है ना, जिसको वेज हम लोग इसको आ, आप डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज़ की भी होती है, कैसे मैं बताऊँ, ठीक है। इसके बाद ये ट्रांस एस्टेरिफिकेशन हुआ, यानी कि ये जो रिफाइंड वेजिटेबल हुआ उसको ट्रांस एस्टेरिफिकेशन किए, तो इसमें क्या हुआ कि बायोडीजल में कन्वर्ट हुआ और इसमें आपका जो है अल्कोहल का इस्तेमाल किया जाता है during the process of trans esterification. फिर इससे ग्लिसरॉल भी निकला और फिर ये बायोडीजल को हम लोग व्हीकल में यूज़ करेंगे और व्हीकल से जो है आप देखो कि कार्बन डाइऑक्साइड निकला, एनर्जी निकला। हालांकि इसका इस्तेमाल करने से नहीं निकलता है, लेकिन हाँ और भी अगर मान लीजिए कि पेट्रोल वगैरह इस्तेमाल किए तो इससे निकला। और फिर एनर्जी से जो है हम लोग यहाँ पे फिर सीड लगाते हैं तो फिर सनलाइट के हेल्प से ये जो पौधे बड़े होते हैं। तो ये एक तरीके का आपका बायोडीजल साइकिल है जिसमें कि आप देखो कि ये बायोडीजल का अगर इस्तेमाल हम लोग अपने देश में बढ़ाते हैं तो काफ़ी चीज़ें यहाँ पे सहूलियत हो जाएगी और सेल्फ सफिशिएंट भी हम लोग हो पाएंगे, यानी कि आत्मनिर्भर भी हम लोग हो पाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं कि क्या क्या इनिशिएटिव लिया गया है जिससे कि हम लोग बायोडीजल को यहाँ पे बना सके यूज्ड कुकिंग ऑयल से। तो 2019 में जो ministries of petroleum and natural gas और स्टील है वो यहाँ पे हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के साथ मिलकर, साइंस एंड टेक्नोलॉजी और अर्थ साइंस के साथ मिलकर एक यहाँ पे आप देखो कि एक इंटरेस्ट दिखा है कि कैसे बायोडीजल को प्रोक्योर किया जाएगा जो भी यूज्ड कुकिंग ऑयल से प्रोड्यूस हो रहा है। तो इसका एम यही है कि एक ऐसा इकोसिस्टम बनाना है जिसमें कि हम लोग यूज्ड कुकिंग ऑयल को कलेक्ट करें, उसको कन्वर्ट करें बायोडीजल में और फिर उसके बाद जो है हमारे यहाँ जो एंटरप्रेन्योरशिप अपॉर्चुनिटी है उसको ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप करें। इस इनिशिएटिव के अंदर क्या है कि यहाँ पे हमारा जो तो इस इनिशिएटिव के अंदर क्या है कि जो ओपन मार्केट कॉपरेशन है वो पीरियोडिकली आप देखो कि इंक्रीमेंटल होते रहता है। जो प्राइस गारंटी है वो फाइव इयर्स के लिए, और उसके बाद आप देखो कि फिर इसको जो है एक्सटेंड किया जाएगा कि टेन इयर्स तक के लिए, यानी कि एंटरप्रेन्योर्स के लिए यहाँ पे अच्छा खासा आपका फैसिलिटी रखा गया है। 2018 में अगर आप देखो तो नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल लाया गया, जिसमें कि ज़्यादा से ज़्यादा ये इनकरेज किया गया है कि हमारे यहाँ सप्लाई चेन मैकेनिज्म होना चाहिए बायोडीजल प्रोडक्शन का, जो कि हम लोग नॉन एडिबल ऑयल सीड से करें या फिर यूज्ड कुकिंग ऑयल से करें, या फिर जो शॉर्ट जेस्टेशन क्रॉप है, यानी कि शॉर्ट ड्यूरेशन में जो क्रॉप यहाँ पे बीस से लेकर जो है आपका फसल बन जाते हैं पूरी तरीके से, यानी कि छः सात महीना ना लगे, एक दो महीना लगे, तो वैसे क्रॉप को भी हम लोग इस्तेमाल करके बायोडीजल का प्रोडक्शन कर सकते हैं। वहीं अगर हम लोग देखें तो food safety and standard authority of India के द्वारा ये कहा गया है कि एक repurpose used cooking oil project लाना है, और ये कब लाया गया, 2019 में। तो यहाँ पे बायोडीजल जो एसोसिएशन ऑफ इंडिया है इनके साथ ये मिलकर लॉन्च किए थे। तो अगर हम लोग बात करें इस प्रोजेक्ट का एम क्या था कि जो यूज्ड ऑयल है ना इसको परचेज़ किया जाएगा, कहाँ कहाँ से, तो होटल से, कैटरर से, स्नैक मेकर से, जितने भी स्नैक मेकर्स होते हैं जो कि काफ़ी छानते वानते हैं तो उससे जो है ऑयल काफ़ी बच जाता है। साथ ही ट्रेडर्स से, जिससे कि रिजनेबल प्राइस से ये परचेज़ किया जाएगा और फिर इससे जो है ना हम लोग यहाँ पे आ, किसी प्लांट में बायोडीजल का कन्वर्ट करेंगे। तो ये जो रीपर्च रीपर्पस यूज्ड कुकिंग ऑयल है इसमें काफ़ी तरीके की इशू थी। एट प्रेजेंट आप देखो कि कोई भी इस्टेब्लिश चेन है नहीं, यानी कि यहाँ पे जो कहा गया है था कि ठीक है होटल वगैरह से या फिर स्नैक मेकर से, कैटर से जो है ये आपका जो है परचेज़ किया जाएगा, बट अब तक आज तक ऐसा नहीं देखने को मिलेगा कि कोई सप्लाई चेन बनाया गया है जिससे कि ये यहाँ पे जो है कलेक्ट कर सके। सेकेंड चीज़ है कि प्रेजेंस ऑफ इम्प्योरिटीज़, जैसे आप देखो कि फ्री फैटी एसिड है, वाटर है जो कि यूज्ड कुकिंग ऑयल में देखने को मिलता है, तो इसमें इन इम्प्योरिटीज़ बहुत ज़्यादा होगा। साथ ही साथ अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो लार्ज फूड बिजनेस ऑपरेटर की ज़रूरत है जिसमें कि यूज्ड कुकिंग ऑयल को अलग से स्टोर करके रखा जा सके, तो ये भी बात कही जा रही है। साथ ही हम लोग यहाँ पे जो है repurpose used cooking oil sticker की बात करें, एक मोबाइल फ़ोन एप्लीकेशन भी लॉन्च किया गया था जिससे कि यहाँ पे यूज्ड कुकिंग ऑयल का जो है कलेक्शन किया जाएगा और ये इंश्योर किया जाएगा कि वापस से ये इकोसिस्टम में ना आए, यानी कि हमारे यहाँ पे Environment में उसको वापस से जो है किसी भी तरीके से डिस्पोज नहीं किया जाए, इस तरीके का जो है यहाँ पे आपका एक इंश्योर किया जाएगा। ठीक है, वे फॉरवर्ड में बताया जा रहा है कि बायोडीजल जो कंपनीज है ना उनको यहाँ पे door to door collecting system को सेटअप करना चाहिए। ऑब्वियस है कि जब ऐसा स्कीम लाया गया है कि ठीक है हर जगह से ये कलेक्ट किया जाएगा, तो कलेक्ट क्यों नहीं कर रहे बाबा, ये कैसे आएगा? तो कलेक्ट करने के लिए यहाँ पे जो है एक डोर टू डोर सिस्टम रखना चाहिए। साथ ही एक मैकेनिज्म भी डेवलप करना चाहिए कि अगर इंडिविजुअल भी जो है ना वो अपना यूज्ड कुकिंग ऑयल जो है वो कलेक्शन सेंटर तक ला सके और मनी अर्न कर सके। घर में भी आप देखो बहुत सारे हैं, मेरे घर में खुद है, मैं खुद यहाँ पे तेल वगैरह जो है यूज्ड कुकिंग ऑयल जो है फेंकती हूँ, तो बेटर होगा ना कि जो फेंक रही हूँ मैं उसको एक डब्बे में, एक कंटेनर में कलेक्ट करके रखूँगी और कोई कलेक्शन सेंटर होगा तो वहाँ जाके दे दूँगी, अच्छा है दो तीन पैसे मिल भी जाएंगे। तो ये सबके लिए होना चाहिए। बायोडीजल कंपनीज जो है वो यहाँ पे जो रॉ वेजिटेबल ऑयल है उसको सप्लाई करे और जो प्रोड्यूसर है यूज्ड कुकिंग ऑयल का फिर उसके बाद उनको कलेक्ट करे जिससे कि रिसाइकिल भी हो सके। सारे जो यूज्ड कुकिंग ऑयल कलेक्ट और यहाँ पे कहा गया है कि जो सारे used cooking oil collecting agencies है ना, उनको एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वो फूड बिजनेस ऑपरेटर को पे करे इमीडिएटली, जैसे वो यूज्ड कुकिंग ऑयल को कलेक्ट करें। तो ये उनके क्वांटिटी और क्वालिटी के ऊपर बेस्ड होना चाहिए कि कितना उनको पेमेंट करना है। Okay, so this is all about this article. I hope कि आपको ये आर्टिकल समझ में आया होगा। बायोडीजल के बारे में पूरी यहाँ पे कहानी समझ में आई होगी। यूज्ड कुकिंग ऑयल का क्या यहाँ पे फंडा है, कैसे उससे जो है हम लोग बायोडीजल में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये भी आप समझ गए होंगे। तो यूज्ड कुकिंग ऑयल के बारे में हम लोग पढ़े, क्या बेनिफिट है कि हम लोग बायोडीजल अगर यूज्ड कुकिंग ऑयल से बनाते हैं तो एक तो हमारे हेल्थ के लिए सही है, दूसरा Environment के लिए सही है, तीसरा इन इकॉनमी के लिए सही है। तो ये बेटर हो गया। बायोडीजल के बारे में देखें क्या क्या हमारी सरकार इनिशिएटिव लेकर आ रही है जिससे कि हम लोग ये काम कर सकें, ये भी चीज़ें देखें और वे फॉरवर्ड के बारे में भी बताया गया है। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। कल हम लोग मिलते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन के साथ, एक अलग से आपको लेसन देखने को मिलेगा जो कि मैं डिटेल में यहाँ पे बताने वाली हूँ। ज्योग्राफी का आपका एक टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर आपको ये लेसन अच्छे लगते हैं और आगे भी आप लोग हमारे साथ कंटिन्यू रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल का पार्ट बन सकते हैं सब्सक्राइब करके। इसके अलावा और भी कोई डाउट क्वेरी सजेशन है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी है कि आपको ना सब्सक्राइब करने का ना लाइक करने का कोई भी यहाँ पे कॉस्ट नहीं देना होता है, तो आप लोग कर सकते हैं एज़ your wish. तो मिलते हैं कल हम लोग इसी टाइम पे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.